कि हाई फेंड्स आज हम बात करने वाले हैं यार बोधी शांदर वाले टोपिक के बारे में आज बता दो आपको बहुत सारे डाउट आपके के लिए रहो जाएंगे आप लोगों ने कभी सुचा तो होगा ना कभी घर पे बैठे बैठे कभी तो सुचा होगा ना कि हिंदू और मुसलिम के बीच में यह जो दूरिया है यह दूरिया क्यों है इनका रिजन क्या है हिंदोर मुसलिम के बीच में जो टूरिया हुई है जीे एक relief को इतना उत्हकु हो कभी कभी ऐसे लदायां होती है कि फृब ही पर कार 2 के अलग हुई कि इस परकार से अलग हुई इस परकार你 माल हुई कि इस इसका भी आज नाम आपके सामने आने वाला है भाई सब्सक्राइब कर दो चैनल को सब्सक्राइब करो और भाई तुम लोग कितने हो 500 लोग हो चुके हो और 500 लोग एक-एक लोगों को भी सेर करोगे तो कितने हो जाएंगे वन के जो कि हमें चाहिए तो चलो हम बिना टाइम मने ऐसके अपने ड़ şur family वाई आज हम पढ़ेंगे कि पाकिस्तान कैसे बचाहऊ है पाकिस्तन चोड़ो पाकिस्तान बनने कि बात क्यों आई किया जरूरत थी पाकिस्तान की क्यों हिंदू-मुसलिम को अलग किया गया किसने किया यह सब पढ़ रहे हैं तो सबसे पहले बात बता दून कि हिंदू जो मुसलिम जो पनने था मुसलिम कंटरी बननी थी उस से पहले मुसल्मान जो मुसलिम थे वो किस परकार से अलग हुए किसकी फोर्म में अलग हुए वो हम डिस्कस करेंगे ठीक है तो आज हम बात करने वाले सर सेयद एहमद खान बहुत ही खतरनाग बंदा है मतलब जितनी बात करो उतनी कम है इस इसके बारे में आपको पूरी पीएचेडी करवा देंगे इसके ओपर ठीक है फिर उसके बाद हम बात करेंगे मुसलिम लीग फोर्मेशन पढ़ने से पहने हमें किसको समझना पड़ेगा सर सेयद एहमद खान को तो आओ समझ लेते हैं भ आपको बता दें यह सर हमारे थे सर सेयद एहमद खान सर आप इनको सर क्यों बोल रहे हो तो भाई इतना बड़ा काम किया है सर के लायक तो हैं यह तो इन्होंने क्या मतलब यार यह बहुत ज़्यदा पड़े लिखे थे वह ज़्यदा नोलेजबर परसन था इसलिए मैं इन कि दूकिष्ट के राख़े जैसे निका जनम पोट यह जो कहते ना समरत फेंगली जिनको बोलते हैं बड़या पैसे वाला पड़या धनवान धनवान यह नहीं कह सकते भाई दो फैन के गर वाले थे ना सकते सफयर्क्रणा परशल रम सी स्कराइब रिलेजन से व्र्लाह from the करने में बहुत हों वह जनवे 187 के निकी पिताजी के बारे में बता दिया जाए आपको इनके लाजी परसनल अकॉंटेंट थे किसके वह किसके दवाई अकबर सेकेंड के उस ताइम पर मुगल जो एंपायर था उसके अंदर कौन राज कर रहा था अकबर सेकेंड याद रहे हैं चीजें किस परकार से कनेक्ट होती है यह देखते हो चलना हो ठीक है फिर उसके बाद इनका पैसे वाले इंसान तो कुछ अच्छी पर कर्वाएंगे काफी अच्छी अच्छी इस प्रस दोनों ही नोने ली उसके बाद मुगल दूसरी चीज की अब इनके पास दो अपस्ट यह जैसे इसने बहुत दिमाग दानी बन गया काफी जो रिलीज्यस भी ले ले लेता है जो बहुत वैल्यू बढ़ जाती थी ठीक है तो अब जैसे यह रिलीजियस तो ले लिये थे इन्होंने अब क्या ले लिये इन्होंने तो अब इनके पास दो उप्संथ है या तो मुगलों के पास चला जाए या फिर ब्रेटिस के पास अब इनको चूज करना था या तो यह अपने पेट्रेकल जो चीछ चलती आ रहे थी इसके दादा पड़ दादा उसके दादा सब क्या बहुती उची उची पोस्ट पर थे अब भाई साब सरसेद एहमद खांगो अब भाई साब इसको जैसे इसने एजुकेशन बढ़िया ले ली तो अकपर सेकंड बोलते हैं हाँ भी वह वेद रखांब आप आजा लेगी एजुकेशन आजा अब तुम्हें यह पत देते हैं इसको संभाल इन्होंने जब की जब अध्यक कंपनी के पास चलेंगे तो इसने किसको जोइन के मुगल को इन्होंने कहा कर दिया अब आपको बता दूं कि इसटेंड्या को कि इसमें जोइन किया इतना हाड में किया हाड वरकर में था होती खतर ना आप वार इनका प्रमोशन होता गया एक प्रमोशन दो प्रमोशन तीन प्रमोशन ऐसे प्रमोशन होते गए और आपको बता दो कि यह बिजनोर कोर्ट के अंदर Chief Assistant Officer के Chief Assistant Officer सबस्क्राइब करें अब बिजनोर कोड़ के अब इसनोर कोड़ की क्या बन गए थे चीफ असिस्टेंट ऑफिसर बन चुके थे तो इन्हों ने इनका जो पत दिखाना इनका जो वैल्यू थी वह अलगी लेवल की थी और आपको बतादो कि लोयल एस्ट बंदा था बहुत बह सब्सक्राइब कर लो इसकी कस्में खाई जाती थी कि भाई साब की कसम खा लेते थे कि भाई उसकी कसम मैं जोट नहीं बॉल रहा है इतना लोयल बंदा था तो चीज़ें समझा आ रही होंगे आपको कैसा इंसान था उसके बाद मैं आपको बता दो कि इन्होंने एक क्या ख असबाब इप बगावत इंद तो इन्होंने कहा अठारस सब्सक्राइब बगावत इंद उसको एक नाम दे दिया और उसके अंदर कहता पूरा का पूरा जो आप सब लोगों को बतातु कि इतने शांदार वीडियो पहले पड़े अपने पूरे प्लेलिस्ट के अंदर रख पर भी थोड़ी ना मनाया है आप सब लोगे के लिए ठीक है तो अब जब इन्होंने असबाब इपकावत हिंद का नारा दिया उसके बाद इन्हीं लगने लगा कि या जो है ना अब 18-18 के अंदर क्या हुआ कोंग्रेस का फॉर्मेशन हो गया अब जैसे कोंग्रेस का फॉ मुसलिम्मों के लिए नहीं है यह किसको लगता था इन भाई साब को तो इन्होंने कहा कि अगर तुम्हें ना जिंदगी में कुछ करना है तो आप पढ़ाई करो क्या करो पढ़ाई करो करते रहो जिंद्रा पढ़ाई करते रहो पढ़ाई करते मर्जाओ लेकिन पढ़ाई पढ़ाई सबसे जदा इंपोर्टेंट है अगर तुम्हें ब्रिटिस में कुछ पाना है ब्रिटिस हमारे हैं और जो हिंदूज है इन्होंने तो अलग इंस्टिटिविशन बना लिए हमारा क्या होगा तो इन्होंने इसकी स्थाफना की जो कि मुसलिम यूनिवर्स्टि के नाम से जानते हैं वही पहले किस नाम से जानी जाती थी मॉंडन ओर यूनिवर्सटी के नाम से जानी जाती थी ज़ो किससे स्काफिन तो सथ सउयद ऐह tentang वा तो चीजे समझ भारी हो की साइध। उसके बाद रमदा दें कि होने वालए होगी स्में कि यहाँ से हिंदू और मुस्लिम्स के पीच का जो गैप था ना वह यहां से आना इस्टार्ट हो चुगा था कहां से सर सेयद एहमद खां अब आपको इन से रिलेटेड सायद कोई चीज नहीं आ रही होगी इनकी मान सकता इनकी आइडियोलोजी आप समझ चुके होगे और बता दो आपक की आइडियोलोजी समाजाई अपको किस परकार से सूखते है वह स्टार्टिंग में कैसे एब कंभính का फोर्मेशन हुआ यह सोस्ते हैं जो कॉंग्रेस से वह तो सिर्फ हिंदू के लिए आगर हिंदू के लिए तो हमारा क्या होगा भाई मुस्लिम रोगों क्या होगा यह सोचते दाए अब हम पढ़ेंगे मुस्लिम लिग का फॉर्मेशन कैसे हुआ तो आपको बता हो कि भाई भंगाल दिविजन हो हो गया था जो आपना वेस्ट बंगोल मैं और इस्ट बंगोल में यहां प्या थे अब मुस्लिम मेजुरीटी थे वह बहुत खुश हो रहे थे नाच रहे थे भूलब बजा रहे थे मजा आ गया अपना अलग से स्टेट बन गया क्योंकि अगर वह सोचने लगे थे अगर हिंदू अगर थोड़ी दिन बात चाहिए तो हम्हारा तो हम तो क्या हो जाएगा हम tu Rio लोग ऐसे स्वेदर कर दिया गया कम से कम मारी मेजुरीटी का इरिया तो निकलकी आया किसी स्टेट में तो हम राज करेंगे ऐसा उन्हें लगने लगा बलकि जो हिंदू थे इधर इधर कुन थे हिंदू वो बिल्कुल भी खुश नहीं थे वो बैट के रोने लगे भाई साब ये क्या हो रहा है अग उन्हें पता था अंग्रेज गलत कर रहे हैं तो वो क्या कर रहे थे वो बोल रहे थे कि यार ये गलत है ये नहीं होना ची ये सारे स्केर तो तुम लेकर वेट्यों तो हमें इतना सा मितलब तुम तो हमारे अपने नहीं हो हमारे अपने तू हमारी ब्रीटिस है क्यूंकि उन्हों थे अलगकित्तुमं कम आने मुड़े रगए iyi कैप्ट्र बृटिस की माय है से इंचेंड ब्रीटिस की उन Keeper करने लगी फिर उसके बाद बतादो आपको कि भाई यह जैसे हो रहा था तो फिर इन्हों ने कहा कि हिंदुगों के लिए तो इस पेसल अलग से बढ़ा रखिया आपने क्या मुस्लिम लोगों के लिए भी तो होनी चाहिए ना तो इन्होंने इनकी क्या होती थी जो भाईसाब हमारे महान भाईसाब सरसेयद एर्मद खान ने स्टार्ट की थी मॉंध nue educational conference तव थी तो 15 दिसंबर 1906 के अंदरнийrum 12 दिसंबर 1906 के अंदर modern educational conference हुई अभी इस conference के अंदर जो डाका के नवाब थे कौन थे धाका के नवाब क्योंकि जो अपना इस्ट वाला पाकिस्तान था उसके जो नवाब थे वो डाका के नाका उसकी राजदा नी थी काचा नत्यम यहा थे क्या थे वहीं काचा सलिमुल्ला बहादुर में बहुत दिकत होंने यहां क्यों मुस्लीमस के यहां झो नौफ दाका के अब उन्होंने कहा कि ठीक है बणा लों सब बडे बड़े नां क्या रखें माने धन पे बच्चा पेदा होता बच्चा पैदा होता तो सबसे ज़्यादा मामा भुआ चाचा चोची ताही तुई जो भी होते सम नाम सोचने लग जाते हैं और फिर नाम जिसको स्लेक्ट होते हैं मतब अलग ही खुशी होती है कि मेरे नाम मैंने नाम निकाला इसका ऐसा कुछ था तो यहां भी नाम लोग नाम सोच रहे थे आपकाले क्या निकाले से क्या नाम होना चीए फिर उसके बाद जो धाका के लवाब थे क्वाज़ा सलीम अल्ला बहादुर इन्होंने कहा कि यह नाम कैसा है ओल इंडिया मुस्लिम लीग कैसा है भाई साब मतलब सारे मुस्लिम उठ्वाइब पूत पूत वजह आ गया है सारों के सारों ने बहुत ही अच्छा नाम है फिर आपको बता दूं कि जो नाम तो इस्टेबली नाम तो आ गया था ओल इंडिया मुस्लिम लीग फिर उसके बाद इसके अंदर जो मैं जो लीडर थे वो लीडर कौन-कौन थे एक तो यहां पर थे सैयद आम मुल्क तो फिर बाइन उसके बाद क्या है उसके बाद पर्जिनेंट के बारे में बात करेंगे हैं आप आप है